कल देर साम दिनांग 19 नवंबर 2022 को उपायोक्त गढ़वा रमेस घुलप ने गढ़वा प्रखंड के कल्यानपूर पंचायत अंत्रगत धर्म डीह ग्राम के मुसहर परिबारों से मिलकर उनकी समस्याइं सुनी समस्याओं से अउगत होने के उपरांत सभी मुसहर परिबारों के आधार कार्ड एमंगरासन कार्ड निर्मान तथा बच्चों को इसकुल भेजने की वेवस्ता सुनिश्चित करने की बात कही साथ दिनों के अंदर अधार कार्ड एमंगरासन कार्ड बनवाने की प्रक्रिया पूर्ण करने का निर्देश दिया गया जमीन वो घर की विवस्ता सुनेशित करने है तो सम्मधित प्ताधिकारी को निर्देशित किया गया सभी ने अपने अपने बच्चों को नीमित इसकुल भेजने की बात कही जिला सिक्षा अधिक्षक गणवा से बात करके कैम्प लगाकर सभी बच्चों का नमांकन कराते हुए उनके लिए युनिफॉर्म, टीफिन, बॉक्स, कॉपी, कलम, किताबें, पुसाग, आदी, अन्य सिक्षन, संबंधी अवस्यक सामगरे मुहिया कराने का निर्देश दिया क्या। उपस्तित ग्रामियों ने अधार कार्ड नहीं होने के कारण किसी भी ब्रिद व्यक्ति अथ्वा दिव्यांगों को पिंसन का लाब नहीं मिलने की बात कही। मौके पर उपस्तित DPO, UUIT, ग उपायुक्त ने सभी मुसर परिवारों के लिए सभी संभव सहय था यथा सिग्रिक करने की बात कही। 17 परिवारों के लगबग 77 व्यक्तियों के लिए घर दिलाने हेतु अंजला अधिकारी गढ़वा कुमार मयंक भूसन को भूमी चिनित करने का निर्देश दिया। मुस उपायुक्त सिरी घुलप ने मुसर परिवारों को पसुपालन योजना से अच्छादित करने की बात कही। जिसके तेहत सुवर एवंग बकरी पालन करने की सलाह दी गई। अधार काड नेर्बान होने के उपरांत सभी को रासन काड एवंग प्यंसन योजना से गुरुक रहने को कहा। उन्होंने कहा कि आप अपने बच्चे को इसको लवत से भेजे ताकि पढ़ लिखकर लोग तरक्की करें। मौके पर सभी मुसर परिवारों के बीच उपायों खुद्वारा कंबल वित्रन किया गया। इमंग उन्हें योजनाओं से अच्छादित करते हैं तू संबंधित पताधीकारियों को केंप लगाते हुए उनकी समस्याओं का सामाधान करने हैं तू निर्देशित किया गया। पर्खंड के अन्यक कर्मी पताधीकारी गन उपस्तित थे।